Welcome in Dream High Academy. Dream High Academy में आपका स्वागत है। J K S S B class four recruitment जो कि लास्ट ईयर स्टार्ट हुई थी और अब तक स्टूडेंट्स जो है वो लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं। लगभग एक दो बार प्रोटेस्ट आ चुका है इसके रिलेटेड कि सेकंड जो है वो डीवी का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट किया जाए और रिमेनिंग जितने भी पोस्ट से अब तक 8575 पोस्ट टोटल थे और उसमें से कुछ पोस्ट्स को जो है वो फिल किया गया, यानी ऑलमोस्ट जो है वो 5000 के पोस्ट्स ऑलमोस्ट जो है वो फिलअप हुए हैं और लगभग तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार के बीच में यानी three three thousand five hundred से ऊपर पोस्ट जो है वो अभी भी वैकेंट है। तो स्टूडेंट्स जो है वो लगातार प्रोटेस्ट में लगे हुए हैं कि वी वांट, यहाँ पे आपको मैं दिखा सकता हूँ, we want second DV list. जी हाँ, we want second DV list of class fourth. इनका कहने का मतलब ये है कि हमें सेकंड डीवी लिस्ट चाहिए क्लास फोर्थ की। और ये प्रोसेस जो है वो लास्ट ईयर स्टार्ट हुआ था। हम थोड़ा सा इसमें डिटेल में जा सकते हैं। स्टूडेंट्स अभी भी डिमांड कर रहे हैं। कल भी आपने देखा होगा कि प्रोटेस्ट आया था इसके रिलेटेड और कुछ चीज़ें जो है मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। काफ़ी समय तक मुझे स्टूडेंट्स ने लगातार मैसेजेस और आपके कमेंट्स हमें मिलते रहे कि सर हम आप जो है वो इस पे वीडियो बनाइएगा। देखिए, वीडियो बनाने का मकसद ये नहीं है कि हमें सिर्फ आप लोगों को सिर्फ बताना है कि क्या और कब कैसे हो रहा है। अब तक तो कुछ ख़ास कोई बात नहीं हो रही थी इसके ऊपर, लेकिन जितना भी सुनने में आया है कि जो सेकंड लिस्ट है वो भी शायद अनकरीब जो है वो उस पर भी काम किया जाएगा जे के एस एस बी की तरफ से। लेकिन सबसे पहला इम्पॉर्टेंट चीज़ इस पर यह था कि जे के एस एस बी को चाहिए था कि स्टूडेंट्स को किसी न किसी तरह से बताए कि कब तक ये सेकंड लिस्ट जो है वो एक तरह से वो इसका जो है वो रिक्रूटमेंट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से स्टूडेंट्स इस डिलेमा में नहीं रहते। तो चलिए कुछ फैक्ट्स ऊपर बात कर लेते हैं, थोड़ा सा एग्ज़ाम के रिलेटेड भी बात करेंगे और आपको समझ आएगा कि इसमें इतना डिले क्यों हो गया। पहले एग्ज़ाम जो है वो लगभग इसके जो नोटिफिकेशन आई थी वो जून में आई थी, उसके बाद फिर एग्ज़ामिनेशन यानी 2021 फरवरी में कंडक्ट किया गया। उसके बाद फिर मई के स्टार्ट में यानी मई के आखिर में, सॉरी मई के आखिर में जो है इसके मुतलिक कुछ रिज़ल्ट शो किया गया और फाइनल रिज़ल्ट आते आते यानी फाइनल सिलेक्शन होते होते सितंबर अक्टूबर में जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट किया गया फॉर 5000 प्लस पोस्ट्स के लिए। उसमें से कुछ चीज़ें जो थी उनके साथ वो भी उन्होंने ऑलरेडी देख लिया जे के एस एस बी ने और उनको जो है वो ऑलरेडी एलोकेट किया गया है डिपार्टमेंट्स को। अब बची बात रही बात 5000 के ऊपर जितने भी पोस्ट थे यानी 3500 से ऊपर जितने भी पोस्ट थे अभी उनके लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं किया गया है। देखिएगा, हम उम्मीद लगा सकते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो कुछ समय के बाद स्टार्ट हो जाए। जी हाँ, कुछ समय के बाद स्टार्ट हो जाए। और ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है वो ये फास्ट ट्रैक पे हो रहा है और इसी चीज़ें ये होती रहती है आप लोगों को। लेकिन सिर्फ एक जी एक चीज़ यहाँ पे हम जाना चाहेंगे जे के एस एस बी से कि वो एक नोटिफिकेशन के साथ अगर वो लेके आए एक कोई ऐसी बात वो सामने लेके आए, स्टूडेंट्स तक पहुंचाए, जिससे स्टूडेंट्स भी सेटिस्फाई हो। जैसे कि जे के एस बता दे कि कोई टाइम पीरियड कि चाहे क्या वो दस दिन के बाद या पंद्रह दिन के बाद या दो महीनों के बाद वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट करेगा, क्योंकि इत्मीनान में स्टूडेंट्स रहेंगे, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स जो है वो बाकी एग्ज़ाम्स में भी जो है वो एक तरह से फोकस करते होंगे और उन्होंने कट ऑफ भी देखा होगा कि कट ऑफ क्या चला गया और उनका जहन अब इस पर भी बना हुआ होगा कि नहीं ये हमारी जो सिलेक्शन है वो शायद क्लास फोर में हो जाएगी और बाकी एग्ज़ाम्स के रिलेटेड वो थोड़ा सा लेथार्जिक फील करते होंगे, यानी उतना उनको मन नहीं लगता होगा। सो अभी उनको करना एक चीज़ होगा, आपको जो है वो आपको ये देखना होगा कि लगातार जो ये स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं फॉर सेकंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो मुझे लग रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप प्रोटेस्ट करो, जो भी है, जो भी स्टूडेंट्स कर सकते हैं वो उन्होंने किया है। अब आपको सिर्फ वेट करना होगा, वेट के अलावा कोई और ऐसा काम नहीं है। आप थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। हाँ, हो सकता है कि एक दो हफ्तों के बाद आप देखोगे कि कोई पेस अप हो जाएगी जे के एस बी की तरफ से, या हो सकता है एक दो हफ्तों से ज़्यादा भी समय लग, लगेगा। मैं जहाँ तक मुझे आ, समझ आ रहा है इस चीज़ में शायद एक दो महीने और लग सकते हैं इस प्रोसेस में, और इसके बाद जो है वो आप लोगों को इसका रिज़ल्ट मिलेगा। लेकिन जहाँ तक मुझे समझ आ रहा है, जहाँ तक मैं मेरा ये परसेप्शन है, मेरा ये मानना है कि एक दो महीने, अब आप कहोगे क्यों दो महीने किस तरह से, पता नहीं इन्होंने कौन सी बात कही, क्या दो महीने लग सकते हैं। देखिएगा जे के एस एस बी इस वक्त जो है वो लगातार एग्जाम्स कंडक्ट कर रहा है लगातार, और कोई भी उनके पास कोई ऐसी गैप नहीं है, कोई ऐसा उनके पास टाइम नहीं है जहाँ पे वो कंडक्ट नहीं कर सकता है एग्जाम्स को, या उनके पास कोई फ्री टाइम है तो फ्री टाइम में वो जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर सकता है। जो ही, क्योंकि इस वक्त आप लोग देख रहे हो कि असिस्टेंट कंपाइलर का एग्ज़ाम हो, चाहे वो आ, बाकी एग्ज़ाम सब सब इंस्पेक्टर का हो, फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का हो, जूनियर अकाउंट्स का हो, ये एग्ज़ाम जो है वो एक महीने के अंदर अंदर ये कंप्लीट होने वाले हैं। और जो ही ये एक, एक महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद फिर आपका जो है वो process for class fourth second DV का जो है वो स्टार्ट हो सकता है। लगातार आप चैनल पे हमारे साथ बने रहिएगा, हम इसी तरह से आप लोगों को यही इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। ऑलरेडी हमने बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, हमने कुछ वीडियोस जो है वो already Jammu Kashmir police sub inspector के लिए अपलोड की हुई है। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, हिस्ट्री से रिलेटेड, पॉलिटी से रिलेटेड, ज़्यादातर हमने हिस्ट्री और इंडियन जो है इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि कंप्यूटर्स के रिलेटेड हमने वीडियोस जो है वो अपलोड किए हुए हैं। आप जाके देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, या हमारे प्लेलिस्ट में भी आप जा सकते हो। अगर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक ना मिली, प्लेलिस्ट में आप जा सकते हो और वहाँ से हासिल कर सकते हो ये जानकारी। आप हमारे साथ, मैंने आपको पहले भी कहा कि आपको घबराना नहीं है। घबराना इसलिए नहीं है क्योंकि आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपकी ही सीट आने वाली है। अगर आपका जो है वो क्लोज़ आप लोग इसमें फॉल होते हो, फॉल इन होते हो रिक्रूटमेंट जो कि कट ऑफ है, तो आपको चाहे एक महीना चाहे दो महीना सीट आप ही की है और आप तब तक जो है वो एक जो टाइम मिलेगा आपको, उसके बाद फिर जब आप ड्यूटी में चले जाओगे और आपको उतना जो है वो एक तरह से लग्जरी नहीं मिलेगी, उस लग्जरी को आप अभी से इंजॉय कर सकते हो, अभी इंजॉय कर सकते हो। फर्दर आप एक महीने तक, दो महीने तक वेट कर लीजिएगा, उसके बाद आपकी जो है वो तमाम क्वेरीज़ का आप तमाम जो जितने भी सवाल हैं उनके आपको जवाब मिल सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए, फर्दर अपडेट्स के लिए इसीलिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you very much.